नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आजकल आंखों से जुड़ी हुई काफ़ी सारी समस्याएं लोगों को हो रही हैं, जैसे कि आंखों में इन्फेक्शन होना, गड़न होना, चुभन होना। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे moxifloxacin and dexamethasone eye drops के बारे में। ये जो आई ड्रॉप है आपकी आंखों की सारी समस्याओं को ठीक करने का काम करेगी। बात करें तो ये आई ड्रॉप आपको मेडिकल स्टोर पे कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम से मिलती है, जिसमें से mosi d eye drop आती है दो सौ रुपये की टेन एम एल ड्रॉप मिल जाती है। इसके अलावा moxicip d करके आती है जो कि दो सौ पच्चीस रुपए की पाँच एम एल ड्रॉप मिल जाती है। ये थोड़ा महंगे वाले ब्रांड हैं। इसके अलावा सस्ते भी ब्रांड इसके अवेलेबल हैं, वो भी आप बाई कर सकते हैं। बात करें तो इसमें moxifloxacin 0.5% weight by volume रहता है और dexamethasone 0.1% weight by volume रहता है। दोस्तों इस वीडियो में इस आई ड्रॉप के बारे में आपको पूरी जानकारी मिलेगी, कैसे काम करती है, किन किन समस्याओं में इसका आप उपयोग कर सकते हैं, कैसे कितना डोज जो है उपयोग करना है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। बात कर लेते हैं भैया वर्किंग के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो moxifloxacin है ये एक एंटीबायोटिक है जो कि आपके आंख में होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने का काम करती है। और जो dexamethasone है ये बेसिकली एक स्टेरॉइडल मेडिसिन है जो आपकी आंख में होने वाली लालिमा, रेडनेस और सूजन, इन सारी समस्याओं को कम करती है। बात कर लेते हैं दोस्तों, ये जो moxifloxacin और dexamethasone eye drop है, इसका उपयोग आप किन किन समस्याओं में कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका उपयोग अगर आपकी आंख में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो वहां पर किया जाता है। अब आप पूछेंगे कि भैया हमें पता कैसे चलेगा कि हमारी आंख में बैक्टीरिया की वजह से संक्रमण हो गया है, तो इसके कुछ लक्षण हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला लक्षण, आपकी आंखों में लालिमा आ जाना, सूजन आ जाना, लाइट से सेंसिटिविटी होना, आपकी आंख में दर्द महसूस होना, इसके अलावा आई डिस्चार्ज होना, साथ ही साथ दोस्तों आ, आंखों से पानी ज़्यादा निकलना, आंखों में खुजलाहट महसूस होना, आंखों में सूखापन रहना, ब्लरीड विजन, धुंधला दिखाई देना, ये सारी समस्याएं होती हैं अगर आपकी आंखों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो वहां पर इस आई ड्रॉप का उपयोग किया जाता है, काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। दोस्तों आजकल एक बहुत ही कॉमन समस्या चल रही है, कंजक्टिवाइटिस। कंजक्टिवाइटिस में क्या होता है कि आपकी आंखों में सूजन आ जाती है, लालिमा आ जाती है, पलकें सूज जाती हैं, बहुत ज़्यादा आंख से डिस्चार्ज हुआ करता है, पानी निकला करता है, तो वहां पर भी ये आई ड्रॉप काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। तो दोस्तों यही इस आई ड्रॉप के मुख्य उपयोग हैं। इसके अलावा हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको किसी दूसरी कंडीशन में भी रिकमेंड करें। बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, उसके बाद में बात करते हैं कि भैया कैसे इसको डालना है। तो साइड इफेक्ट इसमें इतनी जल्दी नहीं आते, लेकिन कुछ मामलों में हो सकता है कि आपको साइड इफेक्ट दिखाई दें, जैसे कि आपकी आंख में जलन महसूस होना, आपकी आंख में लालिमा आ जाना, धुंधला दिखाई देना। इसके अलावा ये आई ड्रॉप डालने के बाद आपकी आंखों से पानी भी निकल सकता है। तो ये इसके मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट हैं। कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे तो इस आई ड्रॉप को फर्दर उपयोग नहीं करना है, साथ ही साथ आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। बात कर लेते हैं डोज के बारे में। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं, जिन लोगों के कॉमन प्रॉब्लम है, ज़्यादा सीवियर नहीं है, उनको डॉक्टर दिन में दो से लगाकर तीन बार जो है आ, अपनी आंख में ये ड्रॉप डालने की सलाह देते हैं। और जिन लोगों के बहुत ही ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम हो रखी है उनको दिन में पाँच से छः बार तक जो है डालने की सलाह देते हैं डॉक्टर। बात करें इसके डोज के बारे में तो दोस्तों एक बार में आपको एक आंख में एक ही ड्रॉप डालनी रहती है, दोनों आंखों में है तो एक ड्रॉप एक आंख में, एक ड्रॉप एक आंख में डालना रहता है। ऐसे सिंपल तरीके से मैंने बता दिया कि भैया इसको कैसे उपयोग करना है। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। और दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो आई ड्रॉप है ये बच्चों और बड़ों में दोनों में सेफ है, डाली जा सकती है। तो दोस्तों यही था आज का video moxifloxacin and dexamethasone eye drops के बारे में। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही भैया जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।